ओम नमाश्य दिव पूजी गुरु दीव ना होते तो आज क्या होता सत्य दर्शन का सूरे अस्त हो बया होता हमने कुंद कुंद आचारे शिरी नहीं देखे हमने आचारे अम्रत चंद्र भी नहीं देखे हमने गुरु देव शिरी पृसन निता से ना पुलिया केसा आनन्द भोगते मुनी स्वर्मा पृलिया हात में सांती रे बोट आतों में ना तमाया होता सत्य दर्शन का सूरे अस्त हो गया होता कुझी गुरु देव ना होते तो आज क्या होता सत्य दर्शन का सूरे अस्त हो गया भले परियाय में गुरु देव शिरी भगवन नहीं थे भले परियाय में गुरु देव शिरी सादू भी न थे लेकिन संसार से बचना जिने भगवन बनना उनको गुरु देव सी भगवान से नहीं कम थे भगवान आत्म का संकना दिना सुनाया होता सत्य दर्शन का सूरे अस्त हो गया होता उजी गुरु देव ना होते तो आज क्या होता सत्य दर्शन का सूरे अस्त हो गया होता उजी गुरु देव ने बासल हमको सिख लाया उजी गुरु देव ने स्वाध्याय कर नदर साया देव गुरु धर्म से साधर्मियों से जोडा था कितने संकुल बने गुरु देव की छत्र चाया भूले भगवान है पाठ जो न पढ़ाया होता सत्य दर्शन का सूरे अस्ते हो गया होता उजी गुरु देव न होते तो आज क्या होता सत्य दर्शन का सूरे अस्ते हो गया होता आ अधरनी विवेग जी पूरसंग जो सब सौनगर की शाधना भुमी गुर्देव स्री की शाधना भुमी पर आज पहुंचे महा भाग है अपन को कि अपन ने गुर्देव स्री के काल में जनम दिया गुर्देव स्री के दस जार घंटे के प्रवचन जो चक्रवर्ती के वैभाव से भी जादा है वो अपन सबको प्राफ हुए गुर्देव स्री के अनेक रत्म जिसमें डाक्टर भारल, युगल जी बाबू, उत्तम चंजी डाक्टर साथ, ज्यान चंजी विद्शा जिसे अन अपने को देखा, no reply is best reply, गुर्देव स्री ने बहुत मंत्र दिये, बहुत बड़ा काम कर दिया, हमारी पामर्ता को भगा दिया, हमारी प्रवता को जगा दिया, ऐसे गुर्देव स्री के चर्णों में कारण बार,